अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का जो टॉपिक है Class 11 के लिए है, इनका जो चैप्टर हम डिस्कस कर रहे हैं टूरिज़्म कंपोनेंट्स पार्ट सेकंड। ये पूरा चैप्टर Accommodation पे जो है बेस्ड है। Accommodation क्या है, इसकी सिग्निफिकेंस क्या है, इसके टाइप्स क्या है, वो हम इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। इसका इंट्रोडक्शन मैंने आपको दिया हुआ था। आज हमें समझना है सिग्निफिकेंस ऑफ Accommodation, इंपॉर्टेंस क्या है Accommodation की टूरिज़्म इंडस्ट्री में, टूरिज़्म सेक्टर में। आपको जैसे पता है, जैसे बताया मैंने आपको, Accommodation is a place of stay and rest for tourists, यानी ये वो जगह होती है Accommodation जहाँ पे टूरिस्ट्स लोग जो होते हैं वो स्टे करते हैं, वो रेस्ट करते हैं, ठीक है ना। और Accommodation एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है टूरिज़्म इंडस्ट्री में, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है टूरिज़्म को डेवलप करने में, ठीक है ना। क्योंकि हम जब कंपोनेंट्स ऑफ टूरिज़्म पढ़ते हैं हमें वहाँ पे तीसरा कंपोनेंट मिलता है जिसको हम Accommodation के नाम से जानते हैं। यही Accommodation यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है टूरिज़्म को डेवलप करने में, ठीक है ना। तो ये Accommodation की डिमांड क्या है, इसकी मांग ऐसी है कि अगर कोई टूरिस्ट अपने घर से निकलता है, he is from away from his home, ठीक है ना, तो वहाँ पे अगर इसको फैसिलिटीज़ मिलती हैं, ठीक है ना, तभी आ, आ, इसकी डिमांड ज़्यादा बढ़ गई है Accommodation की, ठीक है ना। अगर कोई टूरिस्ट घर से निकलता है, अवे फ्रॉम his home, घर से बहुत दूर है किसी टूरिस्ट स्पॉट पे, वहाँ पे Accommodation इसको मिलती है, वैसी फैसिलिटीज़ वहाँ पे मिलती है, तो डेफिनेटली जो डिमांड है इस Accommodation को दिन ब दिन ज़्यादा बढ़ती जा रही है, ठीक है ना। अब यहाँ पे रेंज क्या है, टाइप ऑफ Accommodation क्या है, रेंज क्या है, किस किस टाइप का Accommodation चाहिए, किस तरीके का Accommodation चाहिए, बहुत डिफरेंट होता है, ठीक है ना। हर एक जो है स्पॉट पे या एक ही जगह पे डिफरेंट टाइप्स ऑफ Accommodation आपको मिलती है, ठीक है ना। तो उनको इनमें बहुत सारी चेंज आई हैं from last decade, past decade से, पिछले दस बारह साल से बहुत सारा चेंज आया है इसमें, ठीक है ना, कि टाइप ऑफ रेंज Accommodation क्या होगा। अगर हम अभी की रिसेंट ईयर्स की बात करेंगे तो इस टाइप इस चेंज ने बहुत सारी टाइप्स ऑफ Accommodation को रिफ्लेक्ट किया, यानी बहुत सारी टाइप्स ऑफ Accommodation इस चेंज की वजह से बनी है, ठीक है ना। तो ये डेफिनेटली एक डिमांड आई है, एक मांग है टूरिस्ट्स की या ट्रैवलर्स की जो विजिट कर रहे हैं, ठीक है ना। तो एक डिमांड आई है कि किस टाइप की Accommodation उनको चाहिए, क्या चाहिए, लाइक वाइज उनको नॉन ट्रेडिशनल टाइप चाहिए, इनफॉर्मल टाइप ऑफ Accommodation वो भी उनको चाहिए, ठीक है ना। तो बहुत सारी चेंजेस Accommodation सेक्टर में बहुत सारी चेंजेस रिसेंटली जो है आई हुई हैं, बहुत सारी चेंजेस जो है सारे बदलाव आई है Accommodation में, ठीक है ना। अब नई नई टाइप की Accommodation जो है आ, जो है टूरिस्ट जो है वो अवेल करती है। लाइक वाइज हम कैंपिंग साइट्स की बात करें, कारवान साइट्स की बात कर रहे हैं, ठीक है ना, या हॉलीडे विलेजेस की बात कर रहे हैं, तो ये सारे के सारे टाइप ऑफ नीट नए टाइप्स ऑफ Accommodation है जहाँ पे टूरिस्ट किसी डेस्टिनेशन पर जाते हैं, दस बंदे पाँच बंदे, फिर कैंपिंग लगाते हैं, फिर वहाँ पे जो है वो खेमे लगाते हैं और उस खेमे में अपनी नाइट जो स्टे करते हैं, ठीक है ना, अपनी नाइट स्पेंड करते हैं। तो that's also the kind of Accommodation, वो भी एक टाइप का Accommodation है, ठीक है ना। वो एक नया नया रिसेंट ट्रेंड आया हुआ है इस Accommodation में, ठीक है ना। तो बहुत सारे नंबर ऑफ जो टूरिस्ट्स हैं वो किसी पर्टिकुलर स्पॉट को इसी वजह से जाता है कि वहाँ की Accommodation की फैसिलिटीज़ को जो है वो एक्सपीरियंस करे, वहाँ की Accommodation की फैसिलिटीज़ को वो देख जो है जो है मॉनिटर करें, उसको अट्रैक्ट होते, वो अट्रैक्टिव होते हैं। लाइक अगर हम बात करेंगे सेवन स्टार होटल्स की, फाइव स्टार होटल्स की, तो उनमें फैसिलिटीज़ स्टैंडर्डाइज्ड फैसिलिटीज़ होती है, ठीक है। तो वो स्टैंड वो फैसिलिटीज़ देखने के लिए, वो एक्सपीरियंस करने के लिए लोग जाते हैं, टूरिस्ट जाते हैं उस स्पॉट पे। So this accommodation works as an attractants for tourists as well for tourism industry, और टूरिज्म इंडस्ट्री को डेवलप करने में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। सिर्फ होटल की बात नहीं करेंगे, अगर हम क्रूज़ शिप्स की बात करेंगे, वहाँ पे फैसिलिटीज़ ऐसी होती है Accommodation सेक्टर के रिलेटेड अगर बात करेंगे तो वो भी जो है टूरिस्ट को अपनी तरफ खींचते हैं, ठीक है ना। या हम रेलवेज़ की बात करें, वहाँ पे रेलवेज़ की लग्जरियस की ऐसी कुछ लग्जरियस ट्रेन होती है, महाराजा गैलरी है, प्लेस ऑन व्हील्स है, ये सारी की सारी उनकी जो अंदर की फैसिलिटीज़, Accommodation फैसिलिटीज़ जो रहती है ना, वो एज एन अट्रैक्ट, तो वो पर्टिकुलरली उसको देखने के लिए भी टूरिस्ट लोग जाते हैं। अगर हम लाइक वाइज जो फॉरेन कंट्रीज़ है हमारी, स्विट्ज़रलैंड की बात करेंगे, हॉलैंड है, ऑस्ट्रिया है, नीदरलैंड्स है, उनकी बहुत ज़्यादा रेपुटेशन आई है टूरिज़्म सेक्टर में, टूरिज़्म इंडस्ट्री में, क्योंकि वहाँ पे जो है कंफर्ट लेवल ज़्यादा स्टैंडर्ड है, क्लीननेस लेवल जो है वो बहुत ज़्यादा हाई है। तो उनके ज़रिए से एक जो जो टूरिस्ट को चाहिए कि कंफर्ट चाहिए, क्लीननेस चाहिए, ठीक है ना, वो वहाँ पे इन कंट्रीज़ में जो है इनको मिलती है। तो जिसके ज़रिए से रेपुटेशन इन कंट्रीज़ की ज़्यादा टूरिज़्म सेक्टर में आई हुई है, ठीक है ना। तो बहुत सारे टूरिस्ट जो हैं वो हॉलीडे स्पेंड करने के लिए डिफरेंट जगहों पे जाते हैं, ठीक है ना। तो बहुत सारे लोग एंजॉय करते हैं अपनी फैमिलीज़ के साथ, फ्रेंड्स के साथ। तो वहाँ पे जब वो घर से बाहर रहते हैं, टूरिस्ट अट्रैक्शंस पे जाते हैं, टूरिस्ट स्पॉट्स पे जाते हैं अराउंड the world, वहाँ पे Accommodation का इंपॉर्टेंट रोल रहता है कि कहाँ वो अपनी नाइट स्पेंड करेंगे, क्योंकि टूरिज़्म की, टूरिस्ट की डेफिनेशन की ही मुताबिक ये है, वो टूरिस्ट वो पर्सन होता है जो ओवरनाइट स्टे कहाँ पे कहीं पे करेगा, और जब वे कहीं पे स्टे करेंगे, ओवरनाइट स्टे कहीं पे करेंगे, तो वहाँ पे Accommodation की फैसिलिटीज़ उनके पास होनी चाहिए, जिसके ज़रिए से वो टूरिज़्म में पूरी की तरह पूरी तरह जो है कम्प्लीटली दाखिल हो जाएंगे, ठीक है ना। तो इसी तरह जो हम Accommodation सेक्टर की बात करें, टूरिज़्म इंडस्ट्री की बात कर रहे हैं, तो टूरिज़्म इंडस्ट्री को Accommodation की वजह से बहुत सारा अनएक्सपेक्टेड जो है ग्रोथ हासिल हुई है। इसके ज़रिए से टूरिज़्म इंडस्ट्री ज़्यादा से ज़्यादा जो है बूस्ट हुआ है, ज़्यादा से ज़्यादा एक्सप्लोर हुआ है, ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट हुआ है, और जिसके ज़रिए से जो Accommodation की फैसिलिटीज़ है, जो होटल की फैसिलिटीज़ है, वो भी थोड़ी बहुत जो है, थोड़ी क्या बहुत ज़्यादा चेंज उनमें अपने अंदर लाई है, क्योंकि उनको लग रहा है, उनको ये महसूस है, एहसास है कि टूरिस्ट लोग Accommodation एक ऐसा कंपोनेंट है जिसके ज़रिए से वो टूरिस्ट जो है टूरिज़्म में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, Accommodation को देखने के लिए आते हैं या टूरिज़्म में पार्टिसिपेट करके Accommodation की जो फैसिलिटीज़ उसको अवेल कर लेते हैं, ठीक है ना। अगर हम थोड़ा एलोब्रेशन में एग्जांपल में से देखेंगे, अगर कोई पर्सन, कोई टूरिस्ट जो है अपने घर से बहुत दूर है, फिर किसी जगह पे, किसी टूरिज्म स्पॉट पे वो जो है Accommodation की फैसिलिटी अवेल करता है, अगर उस Accommodation फैसिलिटी पे उसको वही फैसिलिटीज़, वही एमिनिटीज़ मिलती है जो उसको घर में मिलती है, तो डेफिनेटली वो टूरिस्ट जो है वो उस स्पॉट को, उस टूरिज्म स्पॉट को, जिसने को उस Accommodation की तरफ स्टिक करेगा, यानी वो उसको चिपक के जाएगा कि बोलेगा नहीं मुझे घर के माहौल, घर का जो फैसिलिटीज़ वो मुझे यहाँ पे मिलती है। या इन कंट्रा टू that अगर हम इसके बरक्स देखेंगे, कोई ऐसा स्पॉट है जहाँ पे Accommodation की फैसिलिटीज़ वो नहीं है जो टूरिस्ट को चाहिए है, घर की जैसी उसकी हाल कंडीशंस नहीं मिल रही है, फैसिलिटीज़ नहीं मिल रही है, तो डेफिनेटली वो उस टूरिज्म स्पॉट को फिर से कभी जो है चेक नहीं करेगा, फिर से कभी उस टूरिज्म स्पॉट को विजिट नहीं करेगा। तो इंपॉर्टेंस ये है Accommodation की फैसिलिटीज़, जो जो नए ट्रेंड्स हैं, जो जो नए अभी जो नई टेक्नोलॉजीज़ Accommodation में, ठीक है ना, वो Accommodation सेक्टर में तो जो है इनको लानी है। Accommodation जो ओनर्स होते हैं, जो स्टेक होल्डर्स हैं, उनको वो लानी है, जिसके ज़रिए से टूरिस्ट का फ्लो ज़्यादा रहेगा, जिसके ज़रिए से जो है इनडायरेक्टली जो टूरिज़्म जो जो इंडस्ट्री है, जो टूरिज़्म सेक्टर है, वो ज़्यादा से ज़्यादा डेवलप होगा, वो प्रमोट हो जाएगा। जितना Accommodation सेक्टर हमारा डेवलप्ड होगा, हमारा स्टैंडर्डाइज्ड होगा, उसका सेफ्टी, उसका कंफर्ट जितना जो है हाई लेवल का होगा, उतना ही जो है हमारा टूरिज़्म सेक्टर जो है काम करेगा और टूरिज़्म सेक्टर प्रमोट हो जाएगा, डेवलप हो जाएगा। तो यही इंपॉर्टेंस है Accommodation की कि एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है टूरिज़्म में। इसके बगैर टूरिज़्म इंडस्ट्री की हम बात नहीं करेंगे, सोच नहीं सकते हैं, ठीक है ना। तो वहाँ पे अगर कोई कैंपिंग साइट्स भी लगा रहा है तो वहाँ पे फैसिलिटीज़ ऐसे माहौल में सिक्योरिटी होनी चाहिए कि रात के अंधेरे में कोई जानवर या कोई थ्रेट ना आए, जिसके ज़रिए से वो डर जाए, फिर उस स्पॉट को जो है फिर से चूज़ ना करें। तो इस तरह की फैसिलिटीज़ भी होनी चाहिए Accommodation के साथ साथ सिक्योरिटी की फैसिलिटीज़ भी होनी चाहिए, ठीक है ना। तो ये सारा का सारा पूरा इंटरडिपेंडेंट है टूरिज़्म प्लस Accommodation, यानी Accommodation एक कंपोनेंट है, उसके बगैर टूरिज़्म इंडस्ट्री जो है काम नहीं कर पाएगी। तो मुझे उम्मीद है ये सिग्निफिकेंस जो Accommodation मैंने बताई, ये आपको इस वीडियो के ज़रिए से समझ आएगा। इंशाअल्लाह अगली क्लास में फिर एक और वीडियो लेकर आप तक पहुँचाएंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, अस्सलाम वालेकुम।